हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है। जैसे कि आप सभी इंतज़ार कर रहे थे जो सेकंड पेपर था उसके आंसर की की, तो आप सभी के लिए आंसर की लेके आया हूं मैं बहुत ही जल्द। तो यहाँ पर देख सकते हैं, आप अपने हिसाब से देख लीजिए, आपके क्वेश्चन आगे पीछे हो सकते हैं क्योंकि ये डी वाला पेपर है। तो यहाँ पर जो पहले क्वेश्चन का आंसर है वो बी है और जो दूसरे क्वेश्चन का आंसर है फोर्टी वन। यहाँ पर डिस्क्राइब नहीं कर पाऊँगा क्योंकि बहुत टाइम लग जाएगा, क्योंकि सौ क्वेश्चन है इसमें। और यहाँ पर जो तीसरे का आंसर है वो बी है और यहाँ पर चौथे का जो आंसर है वो भी बी है। और जैसे ही आगे बढ़ते हैं तो पांचवे का आंसर ए है और छठे का आंसर डी है यानी छः, और सातवें का आंसर यहाँ पर सी है। तो जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाते हैं वैसे ही आठवें का आंसर बी है और नौवें का आंसर बी है। दोस्तों एक बार आप भी चेक कर लीजिए कि ये आंसर सही है या नहीं है। वैसे बिल्कुल सही है आंसर है। तो यहाँ पर दसवें का आंसर विवेक है यानी डी। यहाँ पर जैसे ही हम आगे बढ़ते हैं तो पेपर कहीं ना कहीं बहुत आसान आया हुआ था। तो यहाँ पर ग्यारहवें का आंसर सिक्सटी फोर यानी बी है और बारहवें का आंसर यहाँ पर डी है। बहुत ही आसान ये क्वेश्चन पूछे गए थे, बिल्कुल लग नहीं रहा था कि यूकेपीसीएस के ये क्वेश्चन है। और आगे यहाँ पर हम बढ़ते हैं तो जो तेरहवें का आंसर है वो ए है और यहाँ पर चौदहवें का आंसर यहाँ पर ए पंद्रह। और यहाँ पर जैसे हम आगे बढ़ते हैं तो ये पंद्रहवा मुझे थोड़ा समझ में नहीं आया, अगर आप सभी को समझ में आया तो ज़रूर मेरे को बताइएगा। <clears throat> तो यहाँ पर जो सोलहवें का आंसर है वो सी है। अगर आप यहाँ पर आंसर निकालेंगे इसका तो यहाँ पर सत्तरवें का आंसर आठ है। अगर आपको इन क्वेश्चनों के जवाब भी चाहिए कि कैसा है तो आप ज़रूर कमेंट करके बताइए। और अट्ठारहवें का आंसर जो है डी है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर आपको सब कुछ बताने वाला हूँ, अभी फ़िलहाल आंसर बता रहा हूँ, इसके बाद आपको पूरा बताने वाला हूँ कि कैसे कैसे रीजनिंग और जो ये मैथ के क्वेश्चन है कैसे सॉल्यूशन होगा। तो यहाँ पर उन्नीस का आंसर है डी और बीस का आंसर है बी। यहाँ पर जल्दी जल्दी आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। ट्वेंटी वन का है यहाँ पर डी और बाईस का यहाँ पर बाईस का भी डी है। और जैसे ही आप आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर तेईस का आपको मिल जाता है डी आंसर। ठीक है, और यहाँ पर चौबीस का आंसर यहाँ पर थोड़ा पता नहीं चल पा रहा था, थोड़ा बहुत कंफ्यूजन है, तो इसलिए आप सभी देख लीजिएगा या कमेंट में आप सभी को बता दूंगा। और पच्चीस का आंसर है सी। ठीक है, और छब्बीस का आंसर है ए। और जैसे हम आगे बढ़ते हैं तो सत्ताईस का आंसर है सी। ठीक है, ट्वेंटी परसेंट। यहाँ पर अट्ठाईस का आंसर है सी। तो यहाँ पर जल्दी जल्दी मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। और यहाँ पर उनतीस का आंसर है यहाँ पर ट्वेंटी एट यानी बी, और तीस का आंसर है ए, और इकतीस का आंसर है सी। जल्दी जल्दी बताने की कोशिश कर रहा हूँ। तो यहाँ पर बत्तीस का आंसर है चाचा जी यानी डी, ठीक है। तेईस, तैंतीस का आंसर है नब्बे, और यहाँ पर चौंतीस का है एक सौ बीस, और पच्चीस का है यहाँ पर उन्नीस सौ चौरानवे, ठीक है। आगे छत्तीस का आंसर है यहाँ पर डी, और जैसे हम आगे बढ़ते हैं तो सैंतीस का यहाँ पर पता नहीं चल पाया थोड़ा, तो इन क्वेश्चनों का जवाब मुझे थोड़ा पता नहीं चल पाया या अभी मैं निकाल नहीं पाया क्योंकि वहाँ पर बहुत जल्दी जल्दी करने थे और यहाँ पर भी थोड़ा पता नहीं चला, तो आपको जल्दी से प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पर चालीस का आंसर है डी, यहाँ पर देख सकते हैं ये डी आंसर है, और इकतालीस का है सेवन यानी सी, और बयालीस का आंसर है सी, और फोर्टी थ्री का यहाँ पर है डी, और यहाँ पर चौवालीस का है ए, और पैंतालीस का है ए। यहाँ पर चंद्रमा, और यहाँ पर डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन पूछे गए थे। ये ज़्यादातर आपके रीजनिंग से संबंधित क्वेश्चन है। लुप्त पद को ज्ञात कीजिए, तो फोर्टी सिक्स का बी है, फोर्टी सेवन का यहाँ पर डी है, फोर्टी एट का यहाँ पर ए है, ठीक है। फोर्टी नाइन का है सेवन यानी बी। यहाँ पर जल्दी जल्दी बताने की कोशिश कर रहा हूँ। और पचास का यहाँ पर ए है, और इक्यावन का यहाँ पर सी है, और बावन का सी है, ठीक है। यहाँ पर ज़्यादा जल्दी भी नहीं बता रहा हूँ, बहुत सारी कैंडिडेटों का मानना है कि हमें फिर वीडियो रोक रोक कर चलानी पड़ती है, तो इसलिए थोड़ा रुक भी रहा हूँ। तो यहाँ पर तिरपन का आंसर बी है, तो एक बार इसका भी आप चेक कर लीजिए, वैसे यही इसका आंसर है। और चौवन का ए आंसर है। जैसे ही आप आगे बढ़ते हैं तो पचपन का आंसर यहाँ पर डी है, यहाँ पर दोनों सही है। और यहाँ पर जैसे हम आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर छप्पन का आंसर सी है, और जैसे आप फिर आगे बढ़ते हैं सत्तावन का आंसर बारह है, और अट्ठावन का आंसर यहाँ पर पता नहीं चल पाया, वैसे मेरे ख्याल से ये नाइन्टी फाइव या एक सौ सत्तावन सी है, पर इसको आप देख लीजिए एक बार। और यहाँ पर फिफ्टी नाइन का है यहाँ पर फाइव आंसर। तो यहाँ पर बता रहा हूँ मैं आपको जल्दी जल्दी। तो यहाँ पर ये साठ का भी मुझे पता नहीं चल पाया, और इकसठ का भी थोड़ा बहुत डाउट है, वैसे ए इसका आंसर है जहाँ तक लगता है मुझे। और यहाँ पर आगे ये भी थोड़ा बहुत रॉन्ग होने वाला था तो इसलिए ये नहीं कर पाया। तो आगे मैं आपको बताता हूँ। और सिक्सटी थ्री का आंसर यहाँ पर सी है, ठीक है दोस्तों। जैसे ही आप यहाँ पर आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर सिक्सटी फोर का आंसर है बी, ठीक है, और सिक्सटी फाइव का है सी, ठीक है। ये रिलेशन वाले क्वेश्चन है। तो यहाँ पर छियासठ का आंसर है डी, ठीक है। यहाँ पर जैसे आप बढ़ते हैं तो यहाँ पर सिक्सटी सेवन का आंसर है बी, ठीक है।
यहाँ पर सिक्सटी एट का आंसर है सी। तो जैसे आप आगे बढ़ते हैं सिक्सटी नाइन का है टेन यानी सी, ठीक है। यहाँ पर सत्तर का जो आंसर है यहाँ पर नहीं मिल पाया मुझे, ये कुछ आंसर कुछ ऐसे हैं यहाँ पर, ये आसान तो बहुत हैं पर इनको निकालने के लिए थोड़ा टाइम चाहिए, तो आपको जल्दी जल्दी मैं आपको बता रहा हूँ। तो यहाँ पर जो सेवेंटी थ्री का आंसर है सी है और सेवेंटी फोर का आंसर सी है। तो यहाँ पर लगातार दोनों सी हैं और यहाँ पर जैसे सेवेंटी फाइव पे आते हैं तो ये इसका आंसर बी है और सेवेंटी सिक्स का यहाँ पर भी बी है, ठीक है। और सेवेंटी सेवन का यहाँ पर सी है। और जैसे आप आगे बढ़ते हैं सेवेंटी एट का यहाँ पर बी है और यहाँ पर जैसे आप आगे बढ़ते हैं तो सेवेंटी नाइन का है क्यू और अस्सी का है वन पॉइंट एट, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। और जैसे ही आप यहाँ पर हम इंग्लिश वाले सेक्शन में आते हैं तो इंग्लिश वाले सेक्शन में आते हैं तो एट्टी वन का यहाँ पर एक्टिव लर्निंग यानी ए है, ठीक है। एट्टी टू का यहाँ पर बी है और एट्टी थ्री का बी। सबसे आसान क्वेश्चन यही थे इसमें। और यहाँ पर एट्टी फोर का है सी और जैसे आप आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर एट्टी फाइव का है बी, <clears throat> ठीक है। और यहाँ पर एट्टी सिक्स का मुझे थोड़ा पता नहीं चल पाया तो इसलिए आपको नहीं बता रहा हूँ। और एट्टी सेवन का है सी। जैसे हम यहाँ हिंदी वाले सेक्शन में आते हैं तो बहुत ही अच्छे ये क्वेश्चन थे, ये टेन क्वेश्चन थे और बहुत ही अच्छा ट्वेल्व क्वेश्चन थे, सॉरी बहुत ही अच्छे क्वेश्चन थे ये। तो यहाँ पर देख सकते हैं इसका डी है और यहाँ पर एट्टी नाइन का यहाँ पर बी है और यहाँ पर नाइन नब्बे का यहाँ पर बी है महत्वहीन। और जैसे आप आगे बढ़ते हैं तो एट्टी वन का यहाँ पर आपको ए मिल जाता है, सभ्यता और संस्कृति, और नाइन्टी टू का है सांस्कृतिक धरोहर। ये शायद ही किसी के गलत गए होंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तो नाइन्टी थ्री का यहाँ पर सी था और नाइन्टी फोर का ए है और नाइन्टी फाइव का यहाँ पर बी है, नाइन्टी सिक्स का सी है और नाइन्टी सेवन का यहाँ पर डी है और नाइन्टी एट का यहाँ पर सी है। और जैसे आप नाइन्टी नाइन का सी है और लास्ट जो हंड्रेड है उसका है बी, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर हैरानी की बात है कि रफ कॉपी के लिए सिर्फ दो पेज दिए हुए थे, भले ही एक पेज यूज़ हुआ है पर जो दूसरा वाला था उसमें तीन पेज दिए गए थे, तो इसके लिए थोड़े हैरानी है। तो कैसे आप सभी को ये आंसर लगे ज़रूर मेरे को कमेंट बॉक्स में करके बताएं। जय हिंद, जय भारत।